एक आदमी एक गलब की डांसर से अपसेस्ट है इसी गलब का ओनर इस लड़की को छोड़ना नहीं चाहता यहाँ पर और और भी चीज़े प्ले में हैं यही इस मूवी को इंट्रेस्टिंग मनाती है आज के हमारी मूवी एक जोडिका एक 1994 की एक हॉलिवड मूवी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कहना चाहता हूँ अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करतीजेगा इससे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है अब बीना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते हैं वी स्टार्ट होती है और हमारा main character जिसका नाम है Thomas हम देख सकते हैं कि एरपोर्ट पर है वहाँ उसकी बैक्स विएरा चेक हो रही है जहाँ चेकिंग हो रही है वहाँ एक mirror है और उसके पीछे कुछ officers है इनके बातों से हमें पता चलता है कि Thomas पर वो शक कर रहे है चेकिंग के बाद Thomas बाहर निकला वो जहाँ जाने वाला था वहाँ और एक आदमी जाने में interested था उसने Thomas से कहा कि हम दोनों cap share कर लेंगे Thomas भी इसके लिए agree करता है जब यह दोनों taxi में हैं तो हम देख सकते हैं कि Thomas एक चीज को check कर रहा है यानि कि airport पर उसने कुछ छुपाया हुआ था airport वोर मिला हुआ आदमी और Thomas एक घर जाने के लिए fair share करने वाले थे पर जब यह आदमी taxi से उत्रा तो Thomas को उसने एक ticket दिया यह concert के लिए ticket है इस आदमी ने कहा कि अगर तुम नहीं जाना चाहते तो बहार खड़े होकर इस ticket को sale कर सकते हो इसे उसे पैसे मिल जाएंगे डारेक्ली यह आदमी Thomas को pay नहीं करता Thomas जब घर पर आया तो उसने अपने स्टमक को कुछ strap किया हुआ था इस strap में उसने कुछ अंडे चुपाए हुए है इसके बारे में जैसे मूवी आगे बड़ेगी वैसे हमें पता चल जाएगा इसके बाद हमें एक club दिखाया जाता है जिसका नाह में exotic का और यही हमारे मूवी का title है हमारी और एक main character यहां introduce होती है जिसका नाह में Christina Christina इसी club में stripper का काम करती है इस club में लोग खुद के लिए private dance book कर सकते है तो जो भी लड़किया यहां काम करती है तो इनके introduction का काम Eric करता है तो सब लोगों से कहता है कि आप इस लड़की के साथ private session भी कर सकते हो यही इसका काम है इसी club में और भी हमारा एक main character हम देख सकते है जिसका नाम है Francis Francis यहां audience में बैठा हुआ है stage पर Christina अपना show करती है वो इसके बाद Francis अपना private session book करता है इसके parallel की scene में हम देख सकते है यह Thomas के पास concert की ticket है वो खुद इस concert को देख सकता है या ticket sale कर सकता है वो फिर उसका एक ticket इसी और को sale करता है और एक concert देखने के लिए जाता है जिस आदमी के साथ उसने एक concert देखा उसे वो check out कर रहा था show खतम हो जाने के बाद इसी आदमी से Thomas बात करता है कहता है कि मुझे gift मिले थे और मैंने तुम्हें अब ये sale किये है तो मुझे बुरा लग रहा है उस आदमी को उसके पैसे वो वापस कर देता है उस आदमी को लगता है कि शायद Thomas उसे like करता है वो फिर उसे बुच्छता है अब तुम चाहो तो मैं तुम्हें ड्रीन पर ले जा सकता हूँ Thomas इसके लिए मना कर देता है इसके बाद हमें फिर से एक लव दिखाया जाता है Francis शो देख रहा था पर वो स्टेसफूल है इसी वज़े से वहाँ से चला जाता है इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि Thomas अपने बेबिसीटर को उसके घर छोड़ रहा है पहले बेबिसीटर Francis से बहुत सारे क्वेशन पुछती थी Francis उसे कहता है कि हम इतना बोरिंग हूँ कि तुम मुझे अब कोई भी क्वेशन नहीं पुछती है वो हमेशा अपने हेड़फोन से लगा कर ही गाड़ी में बैठती है वो गहती है कि ऐसा नहीं है अगर आप जाहो तो मैं आपसे क्वेशन पूछ सकती हूँ इसके बाद ही बेबिसीटर वहाँ से चली जाती है एक्चुल में Francis जब भी घर से बाहर जाता है तो इसी बेबिसीटर को घर पर रख कर जाते है इसके नेक सीन में हम फिर से कलब देखते है कलब में सब लड़कियों को इंट्रोडूस करवाने वाला एरिक इसे उसके बॉस ने बुलवाया है बॉस का नाम सोय है सोय एरिक से यहती है कि जब तुम और लड़कियों को इंट्रोडूस कराते हो तो तुमारी टोन नॉर्मल होती है जब क्रिस्टिना की बारी आती है तो तुम अपने इमोशन्स में भेह जाते हो उसके बहुत तारीफ करते हो वह गहती है कि आप तुम्हें यह करना कम कर देना चाहिए बॉस उससे कह रही थी कि इस इंट्रड़क्शन के पार्ट में वो खुद इन्वाल्ड होना चाहती है एरिक कहता है कि मैं जो काम करता हो यह बहुत ही इंपोर्टन्ट है लोगों को मैं कन्वेंस करता हो कि इन लड़कियों के साथ उन्हें प्राइवेट सेशन चाहिए तुम्हारी इस हालत में अगर तुम्हें काम करोगी तो लोगों को यह अच्छा नहीं लगेगा एक्च्वल में जोई प्रिगनन्ट है इसी वज़े से वो कह रहा था हमें इस से इन से पता चलता है कि यह बेबी एरिक का है इस बेबी के बारे में जोई एरिक से बात कर दिये उसे पुछती है इस बेबी के बारे में तुम्हें क्या लग रहा है तुम फील क्या कर रहे हो एरिक कहता है मुझे तो बहुत सारी फिलिंग्स आ रही है पर यह सब मुझे दबा कर रखनी पड़ेगी इनके बीच में एक कॉंट्रैक्ट है इस बेबी का फादर एरिक तो है पर फिर भी जोह और एरिक में एक प्रोफेशनल रिलेशन्शिप है जो एको बेबी चाहिए था तो एरिक ने सिर्फ उसे हल्प की थी बेबी के बर्द के बाद एरिक से उसका कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रहेगा इसी तरी के कई कॉंट्रैक्ट है इसके बाद नेकसिन में हम देखते है थॉमस एनिमान सेल करता है उसके पास उससे मिलने के सब्च ओंटनन्ट है अब एरिक का जो बिजनेस है इसे वह ऑडिट करने वाला है इन दोनों में करने से खुझता है यह तब audit करने में तुम्हें कितना टाइम लगेगा फ्रांसिस कहता है कि तुमने अपने बुक सही से नहीं लगाए है तो मुझे एक विक तक लग सकता है हम देख सकते हैं कि थोमस को audit हो रहा है तो जरा टेंशन में है इसके बाद नेक सिन में हम देखते हैं क्रिस्टिना जोय के फायर क्यों नहीं कर देती है उन दोनों में रिलेशन्शिप में इसी वज़े से एरिक जलता रहता है वो कहती है अगर तुमसे फायर करोगी तब उस पर एक ऐसान ही करोगी यह सब सिच्वेशन में आपको फिर से बताता हूँ जोय एक्च्वल में एरिक के वेवी से प्रे लेशन्शिप है निक्सिन में हम देखते हैं फ्रांसिस जब थोमस के लिए औरिट कर रहा था तब थोमस के एक ट्रॉवर में उसे गन मिली गन देखने के बाद वहां से वह चला गया जाते जाते थोमस से उसने कहा तुम्हारे बुक्स बहुत ही सस्पिजेस है तुम जो भ बेविसिटर को घर पर छोड़कर क्लब में क्रिस्टिना का डांस देखने के लिए पहुचाता है इसके पैरलल के सीन में हम देखते हैं थॉमस ने फिर से कंसर्ट के लिए दो टिकिट्स पाई किये हैं लास्ट टाइम उसने जो किया था यही वो फिर से करने वाला है एक स् तो फिर क्या होगा रिश्टना कहती है तुम हमेशा मुझे प्रोटेक करोगे कोई भी वरी मत करो अब ये क्या था इसकी मिस्ट्री हमें मूविय में आगे पता चलेगी घर आने के बाद अपनी बेबी सीटर को फ्रांसिस घर छोड़ता है उसकी बेबी सीटर कहती है जब भी तुम घर पर आते हो तो मेरे फादर बहुत ही अनकमफडेबल महसूस करते है क्या आप दोनों एक दूसरी के फ्रेंड्स नहीं है फ्रांसिस कहता है कभी-कभी फ्रेंड्शिप उसी तरीके से होती है जैसे आप बड़े होते जाते हो तब आपके साथ एक बैगेज होता है यानि कि emotional कुछ बुरी चीज़े आपके साथ हुई होती है जो आप साथ लेकर चलते हो फ्रांसिस पर उसे समझाता है कि इस बैगेज के साथ आप फ्रेंड्शिप करते हो कभी-कभी इसे आप हाइड करते हो और कभी-कभी नहीं कुछ लोग तो फ्रेंड्शिप भी नहीं रखते हैं तुम्हारे फादर इस टाइब के बैगेज को छुपाते नहीं और फिर भी मेरे साथ फ्रेंड्शिप में हैं वो कहता है इसायद हम दोनों की फ्रेंड्शिप अनकमफटेवल है पर कभी-कभी फ्रेंड्शिप उस तरीके से हो सकती है फ्रांसिस से बेबिसिटर मिले थे क्रिश्टिना एरिक से बुछती है कि अपने लाइफ में तुम क्या करना चाहते हो एरिक क्रिश्टिना से कहता है कि अब तो मैं टैक्सी ट्राइवर हूँ पर मैं डीजे विगरा बनना चाहता हूँ मेरे वोइस के साथ कुछ करना चाहता हूँ क्रिश्टिना एरि क्रिस्टिना से कहता है कि आज मुझे लग रहा है कि मेरे कोई फ्रेंड्स होने चाहिए थे क्रिस्टिना पुछती कि ऐसा क्यों तो कहता है कि आज मैं तुम से मिला हो तो इस सब के बारे में मेरे फ्रेंड्स को कहना चाहता हूं पहली बार मिलने के बाद ही क्रिस्टिना को अ क्रिस्टिना जोय के पास आती है वो जोय को कहती है कि तुम्हे और एरिक में जो कॉन्टेक्ट है इससे में डिस्गस्टेड हूँ इसके पैरलल में हम देखते हैं कि थामस एक स्टेंजर के साथ कंसर्ट देखने के लिए आया हुआ है जिसके साथ हो था उसे लाइक कर रहा थ लास्ट टाइम उसने जैसा किया था कंसर्ट हो जाने के बाद जिसके साथ वो कंसर्ट देख रहा था उसके पैसे उसे वापस कर दिये यह ट्रीक को फिर से इस आदमी के साथ भी करता है इस आदमी को लाइक करता है तो फिर यह दोनों थोमस के घर पर आते हैं घर आने पर थो के हैं इसके बात ये दोनों इंयाज जाते आज रात फिर से क्रिस्टिना की बुग कर लेता है उसका डांस देखता रहता है तो शायद उसे कोई हट कर सकता है इसके बाद वह बोधसी डेश्टाप हो जब उन्मा था कि उसके पीछी पीछी एरिक आ गया उसे वह बात करते हैं एरिक कहता है तुम और क्रिस्टिना अब बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स बन चुके हो वह किसी के साथ भी इतना क्लोस नहीं है तुम दोनों बहुत ही क्लोस हो क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम् जाल देता है यहां डांस करते वक्ट डांसर को टच करना अलाउड नहीं है फ्रांसिस बहुत ही हर्ड हो चुका था शायद उसे फिर से क्लब में भी नहीं आने देंगे रात में जब अपनी बेबिसीटर को घर पर छोड़ रहा था उसकी बेबिसीटर ने उसके सर पर एक चो एरिक ने फ्रांसिस को कलब से बाहर निकाल दिया तो फ्रांसिस कोई केस वगराना करे तो इसी वज़े से जोई उससे क्वेस्चन पूछती है कहती है कि तुम्हें उसे वार्निंग देनी चाहिए थी डार्टल उसे बाहर क्यों फेक दिया एरिक कहता है कि मेरा इंपलसिव decision था मुझे लगा था शायद वो क्रिस्टिना को hurt करेगा क्रिस्टिना भी इस conversation में Francis की side लेती है कहती है Francis ने मुझे touch तो किया पर उसका वैसा meaning नहीं था जो इस बात को सही से समझ नहीं पाती है previous के scene में हमने देखा था कि Thomas Thomas एक आदमी के साथ intimate हुआ था जब सुबहा होती है तो आदमी वहाँ से जा चुका है और Thomas के अंडे भी वहाँ से गायब है Francis उस आदमी को call लगाता है तो आदमी कहता है तुमसे फिर से मिलना चाहता हो इसलिए वह अंडे लेकर जा चुका है इसके बाद हम फिर से flashback का scene देख सकते हैं यह जो scene है इसमें Eric और Christina first time मिले हैं और और कुछ ढूंड रहे हैं इन दोनों में बहुत सारी बाते हुए और Eric को Christina बहुत ही अच्छी लगती है Christina से कहता है कभी कभी मुझे life में लगता है यह मैं कभी भी satisfied नहीं होगा इसी वज़े से मुझसे बहुत सारी चीज़े छोट जाती है अब मैं तुम से मिला हो तो तुम मुझे बहुत यह अच्छी लगी मुझे लगता है शायद तुम भी मुझे छोड़ कर चली जाओगी इसके बाद हम फिर से present देखते हैं Last night Francis जो भी बाते कर रहा था इससे उसकी babysitter worried है वो अपने डैट से कहती है Francis के लिए मैं अब babysit नहीं करना चाती है यहां में पता जलता है Francis की पहले family हुआ करती थी Family की date के बाद भी Francis वेविसिटर को घर पर लेकर जाता है और घर का ख्याल रखने के लिए गयता है Last night जो हुआ था Francis को directly क्लब से बाहर निकाल दिया गया था तो क्रिस्टिना से और वो फिर से बात करना चाता है उसे कुछ questions है पर वो क्लब में नहीं जा सकता वो जब Thomas को audit करने के लिए फिर से उसके पास आया तो उसने उससे बात किये Francis ने कहा कि तुम क्लब में जाना वो आ जाकर क्रिस्टिना से मिलना Francis ने उसे कुछ questions दिये है वे यह सब questions क्रिस्टिना से पूछने है Thomas यह नहीं करना चाहता Francis कहता है मुझे तुमारे illegal business के बारे में पता है जो animal के अंडे तुम supply करते हो यह $200,000 का तुमारा business है तुम सही से उसकी accounting नहीं रखते है जो मैंने अब पकड़ लिया है government को तुम पर पहले ही शक था जो मैं confirm कर सकता हूँ Francis ने अब जो Thomas को blackmail किया है तो Thomas के पास भी ज़्यादा कुछ option नहीं है वो रात में जाता है और Christina का dance पाय करता है Thomas Christina से बुछता है जिस आदमी के लिए कल तुम dance कर रहे थी उसे बाहर क्यों fake दिया गया Christina Thomas से यह थी है कि उसे मुझे touch नहीं करना चाहिए था Thomas मुछता है तुम्हें क्या लगता है उसके माइन में जल क्या रहा था जब उसने तुमें touch किया Christina गेती है हम दोनों में relationship बहुत ही अलग है कुछ सालों पहले उसकी wife और daughter का murder हो गया था पुलिस को लगा कि यह murder Francis नहीं किया है उन्होंने Francis को बहुत torture किया था बात में real killer पकड़ा गया और Francis free था पर अब भी Francis को इस चीज़ के बारे में बहुत बुरा लगता है जो उसे नहीं तोड़ने चाहिए थे क्रिस्टिना और Thomas में conversation बहुत ही deep हो चुकी थे यह जब Eric ने देखा तो फिर से वो जेलास हो गया था Thomas जब washroom गया तो उसके पीची पीचे फिर से Eric आया उसने कहा कि तुम क्रिस्टिना से बहुत ही अच्छे से बात कह रहे थे कुछी घंटों में तुम दोनों अच्छे से फ्रेंड्स बन चुके हो क्रिस्टिना और मेरा हम दोनों का relationship भी ऐसा ही था मैं first time उसे मिला और मुझे लगा कि मैं हमेशा से उसे जानता हूँ मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ एरिक का इस तरह से थोमस से बात करना यह बहुत ही weird था थोमस जब क्रिस्टिना के पास आता है तो उसे सब कुछ यह चीज़ बताता है क्रिस्टिना समझ जाती है कि एरिक ही होगा वो यह भी figure out करती है कि शायद फ्रांसिस से कल एरिक ने बात की थी क्रिस्टिना फिर जोय को यह सब बताती है उसकी complain करती है एरिक अपने सफाय में कुछ कहता है पर क्रिस्टिना उस पर बहुत जादा नाराज है एरिक को लगता है कि शायद वो फिर से क्रिस्टिना को पास सकता है पर इन दोनों में relationship beyond repair चली गई है रात में फ्रांसिस ने कलब में आने का try किया पर उसे किसी ने भी आने नहीं दिया इस चेज से फ्रांसिस बहुत ही चेट चुका है नेक्स डे जब वो थोमस से मिलता है तो उसकी गण ले लेता है कहता है कि अब मैं एरिक को जाकर मार आऊंगा फ्रांसिस ने जब थोमस को कलब में भेजा था तो थोमस के पास एक microphone था थोमस क्रिस्टिना से जो भी सब बाते कर रहा था यह सब फ्रांसिस गाड़े में सुन रहा था फ्रांसिस को अब पता चल चुका है कि अरिक ने उसे setup किया था उसने उसे manipulate किया कि वो क्रिस्टिना को touch करे फ्रांसिस इस बात से बहुत ही गुसा है उन एक्स दिन जब थोमस से मिलने के लिए आता है फ्रांसिस उससे कहता है तुम यह क्या कर रहे हो फ्रांसिस कहता है मेरी life में मुझसे सब चीज़े चीन ली गई है वो क्लब में आकर क्रिस्टिना से जब बात करता था तो उसे अच्छा लगता था अब यह भी चीज एरिक की वज़े से उसे चीन गई है अब वो Eric को मार डालना चाता है Francis ने फिर Thomas के साथ प्लैन बनाया उसने कहा कि तुम जाकर Krishna को टच करना Eric जब तुमें कलब से बाहर निकालेगा तब मैं उसे मार डालूँगा यह उनका प्लैन एक्जिगूट हो ही रहा था तब ही Eric खुद से कलब से बाहर निकल गया Francis के हाथ में उसने गन देखी Eric कहता है मैं तुम्हारे बारे में सब को जानता हूँ अगर तुम चाहो तुम मुझे मार सकते हूँ वो उसे एक बात बताता है कहता है तुम्हारे बेटी की डेट बोडी मुझे ही मिली थी Eric अपने ब्रेक अप की वज़े से दुखी है और Francis अपनी बेटी की वज़े से Francis फिर अपना माइंड चेंज कर लेता है और रोने लग जाता है यह एक दुसरे को सहारा देते हैं अब हम फ्लैश बैग में भी देख सकते हैं कि जब Eric और क्रिस्टिना कुछ ढून रहे थे तो उन्हें Francis की बेटी की ही बोडी मिली थी इसके बाद हमें और भी एक फ्लैश बैग दिखाया जाता है जिसमें Francis और क्रिस्टिना में क्या रिलेशनशिप थी यह मैं पता चलेगा जब Francis की वाइफ और डॉर्टर जिन्दा थी तो डॉर्टर को बेबी सिट करने के लिए क्रिस्टिना हमेशा आया करती थी बेबी सिट हो जाने के बाद Francis हमेशा क्रिस्टिना को घर चोड़ता था यहाँ पर वो बहुत सारी बाते करते थे Francis हमेशा अपने डॉर्टर की तारिफ करता था एक दिन क्रिस्टिना ने फ्रांसिस से कहा जिस तरह से अपने डॉर्टर पर तुम प्राउड हो उस तरह से कभी भी मेरे पैरेंट्स नहीं हो सकते अपने पैरेंट्स को लेकर वो बहुत ही दुखी थी क्रिस्टिना के घर में सही से इन्वार्मेंट नहीं था फ्रांसिस ने क्रिस्टिना को घर छोड़ दिया क्रिस्टिना कहती है जब आप मुझे छोड़ने के लिए आते हो जो हम कार में बाते करते हैं यह उसे बहुत अच्छा लगता है इन दोनों के लिए एक टाइप की यह थेरेपी है एक दुसरे के अच्छे फ्रेंट बन चुके थे अब इस फ्लैश बैक से हमें कुछ बाते पता चली है क्रिस्टिना के घर में सही से इन्वार्मेंट नहीं था इसलिए उस्ट्रिप कलब में काम करने लग चुकी थी वो फ्रांसिस की एक अच्छी फ्रेंड भी थी अमने वाइफ और डॉटर के मर जाने के बाद फ्रांसिस को एमोशनल सपोर्ट की ज़रूरत है इसलिए वो हमेशा क्रिस्टिना को देखने के लिए आता था इन दोनों की रिलेशन्शिप में कोई भी एट्रेक्शन का पार्ट नहीं था फ्रांसिस हमेशा क्रिस्टिना के लिए वरी करता था कि जहाँ वो काम कर रही है यहाँ पर वो हर्ट हो जाएगी इसलिए हमेशा आया करता था हर रात उस पर नज़र रखकर उसे वो प्रोटेक्ट कर रहा था मूवे में हमने देखा है कि जब फ्रांसिज़ अपनी बेबिसिटर से बात करता है तो उसे अच्छा लगता है अपनी बेबिसिटर में वो क्रिस्टिन को देखता था वो अपनी लाइफ से अभी भी move on नहीं कर पा रहा इसलिए अपने wife और daughter के मर जाने के बाद भी वो घर पर एक babysitter रखता है ये movie mainly heartbreak और pen से deal करती है इस movie के characters एक दूसरे में कुछ ना कुछ sympathy ढूंदते है Francis के साथ जो भी हुआ इसके बाद वो move on करने की कोशिश करेगा इसी तरीके से एक थोड़े से cliffhanger पर इस movie की ending हो जाती है और आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe करें और bell notification icon दबने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तब दिख ले थाइंग्यों और आप अपने आपका खैल रखे